मानसून के शुरू होते ही अब प्याज भी लोगों को रुलाने लगा है। बीते सप्ताह तक जहां प्याज 35 से 40 रुपए प्रति किलो बिक रहा था, वहीं अब प्याज के भाव 50 रुपए प्रति किलोग्राम तक पहुंच गए हैं। संभावना है कि आने वाले दिनों में इसके भाव 60 से 70 रुपए किलो तक पहुंच जाएंगे। दरअसल मौसम में परिवर्तन के कारण हरी सब्जियों के दामों में बीते एक सप्ताह से तेजी चल रही है। इस वजह से अधिकतम हरी सब्जियों के दाम आसमान छू रहे हैं और अब प्याज के दाम भी बढ़ गए हैं। पिछले एक सप्ताह में करीब दस रुपए की बढ़ोतरी के साथ प्याज के दाम पचास रुपए प्रति किलो तक जा पहुंचे हैं। व्यापारियों की माने तो बरसात में सब्जियों के दामों में बढ़ोतरी देखी जाती है। बरसात और गर्मी में प्याज के खराब होने के चलते मंडी में इसकी आपूर्ति कम हो जाती है। आने वाले समय में यदि मानसून में तेजी रहती है तो प्याज के दामों में लगातार तेजी बने रहने की संभावना है। दरअसल बारिश के कारण कई फसलें खराब हो रही है, जिसके कारण आने वाले दिनों में प्याज संकट खड़ा हो सकता है। अभी भी प्याज के दाम बढ़ गए हैं। ऐसी स्थिति से बचने के लिए सरकार पहले से ही तैयारी कर रही है। सरकार प्याज भंडारण की सीमा को तय कर सकती है। इस मामले से जुड़े सरकारी अधिकारियों का कहना है कि भले ही इस साल प्याज का अच्छा उत्पादन हुआ है, लेकिन इसके बाद भी आने वाले वाले समय में देश में प्याज संकट खड़ा हो सकता है। अभी देश की बड़ी सब्जी मंडियों में प्याज के ट्रकों की संख्या कम हो गई है। आपूर्ति में आई कमी के पीछे का कारण बताया जा रहा है कि ऐसा किसान प्याज की कीमतों के बढ़ने की उम्मीद के कारण कर रहे हैं। सितंबर से अक्टूबर में उच्च कीमतों के कारण कई किसानों ने प्याज का स्टॉक रोके रखा है। हर साल ऐसा ही होता है, जिसके कारण प्याज के दाम बढ़ जाते हैं। प्याज की अधिक पैदावार के बाद भी बढ़ते स्टॉक के कारण आने वाले समय में प्याज की कीमतें आसमान पर जा सकती है। लेकिन सरकार इस जोखिम से बचने के लिए बड़ा फैसला लेने की तैयारी कर रही है। यदि जल्द ही प्याज की सप्लाई में सुधार नहीं होता है तो व्यापारियों को सरकार स्टॉक कम करने को कह सकती है। यदि ऐसा नहीं होता है तो सरकार स्टॉक के लिए लिमिट तय कर सकती है। पिछले पंद्रह दिनों में ही प्याज की कीमतें आसमान पर पहुंच गई है। इतने दिनों में ही प्याज के दाम पैंतीस फीसदी तक बढ़ गए हैं। कई जगह पर एक साल में ही प्याज के दाम लगभग सत्तर प्रतिशत बढ़ गए। Bureau report, Market Times TV.